pajami बनाने के लिए मैंने साठ सेंटीमीटर कपड़ा लिया है, आधा मीटर से थोड़ा सा ज़्यादा, और इसको एक बार ऐसे फोल्ड कर लिया है। एक बार फोल्ड करने के बाद हम इसको एक बार और फोल्ड कर लेंगे। अब ये कपड़ा हमारा चार लेयर में हो गया है। अब हम ऊपर की साइड में दो इंच पे एक निशान लगाएँगे इलास्टिक डालने के लिए। इस निशान से नीचे की साइड में हम इसकी लंबाई देख लेंगे। इस कपड़े की लंबाई है साढ़े इक्कीस इंच। इसमें से एक इंच नीचे फोल्डिंग में चला जाएगा तो जो तैयार लंबाई होगी pajami की वो होगी साढ़े बीस इंच। अब हम यहाँ पे हिप के लिए निशान लगाएंगे तो हिप के लिए निशान हम साढ़े सात इंच पे लगाएंगे और इस निशान से नीचे की साइड में हम आसन के लिए निशान लगाएंगे। आसन के लिए निशान हम आठ इंच पे लगाएंगे। यहाँ से आठ इंच तक इस निशान को सीधा कर देंगे। अब यहाँ से इधर की साइड में हम दो इंच बढ़ा देंगे। अब हम इसमें गोलाई कर देंगे। यहाँ पे हम मोरी के लिए निशान लगाएंगे। मोरी के लिए निशान हम साढ़े सात इंच पे लगाएंगे। यहाँ से हम ऐसे निशान लगा देंगे यहाँ तक। अब हम यहाँ से इसकी cutting कर देंगे। इसकी मैंने cutting कर दी है। अब हम इसकी सिलाई शुरू करेंगे। तो इसको हम ऐसे खोल लेंगे। इसको मैंने ऐसे खोल लिया है और ये ऐसे रखा हुआ है। इनकी सीधी सीधी साइड एक साइड में है। तो हम सबसे पहले इसका आसन जोड़ेंगे। तो ऐसे सिलाई लगा के हम एक साइड के आसन को जोड़ देंगे और दूसरी साइड में हम ऐसे सिलाई लगा के दूसरी साइड के आसन को जोड़ देंगे। अब हम दूसरी साइड के आसन को जोड़ेंगे। ये मैंने दोनों साइड के आसन को जोड़ दिया है। अब हम इसकी मोहरी पर सिलाई लगाएंगे। ये मोहरी वाली साइड है इसकी। इसको हम ऐसे डबल फोल्ड करेंगे और सिलाई लगा देंगे। दोनों पैर की मोहरी पर ऐसे ही सिलाई लगा देंगे।
अब हम दूसरे पैर की मोरी पर सिलाई लगाएँगे। इसको ऐसे डबल फोल्ड करेंगे उल्टी साइड में और सिलाई लगा देंगे। ये मैंने दोनों साइड के आसन जोड़ दिए हैं और मैंने मोरी पर भी सिलाई लगा ली है। अब हम इसको ऐसे रख लेंगे और ऐसे सिलाई लगा देंगे। ऐसे सिलाई लगाने के बाद हम बेल्ट तैयार करेंगे। इसको हम पहले आधा इंच फोल्ड करेंगे, इसके बाद हम इसको डेढ़ इंच और फोल्ड करेंगे और सिलाई लगा के हम बेल्ट तैयार कर लेंगे। थोड़ी सी जगह हम खुली छोड़ देंगे इलास्टिक डालने के लिए। यहाँ पे सिलाई को हम डबल कर लेंगे। यहाँ पे भी हम सिलाई को डबल कर देंगे। अब हम इसकी बेल्ट तैयार करेंगे। ये नीचे वाली साइड को ऐसे कर लेंगे और इसको पहले हम आधा इंच फोल्ड करेंगे, इसके बाद इसको डेढ़ इंच और फोल्ड करेंगे और सिलाई लगा के हम बेल्ट तैयार कर देंगे। ये थोड़ी सी जगह खुली छोड़ दी है मैंने इलास्टिक डालने के लिए। ये मैंने एक इंच चौड़ी और 19 इंच लंबी इलास्टिक ली है। अब इसको मैं सेफ्टी पिन की सहायता से इसमें डाल दूँगी। ये मैंने इसमें इलास्टिक डाल दी है। अब इलास्टिक पे हम ऐसे सिलाई लगा देंगे दो तीन बार। अब हम इस खुली हुई जगह को सिल देंगे। ये मैंने खुली हुई जगह को सिल दिया है। अब हम इलास्टिक को ऐसे कर लेंगे दो चार बार और इसके बीच में सिलाई लगा देंगे। इलास्टिक के ऊपर इस कपड़े को बराबर कर लेंगे और इसके बीच में सिलाई लगा देंगे। और ये सिलाई हम इलास्टिक को खींचते हुए लगाएँगे। हमें इलास्टिक को इधर से भी खींचना है और इधर से भी खींचना है। ये मैंने इलास्टिक पे सिलाई लगा दी है। अब हमारी pajami बन के तैयार है। वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.